हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं उषा एंड मैं स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। कैसे हैं आप सभी लोग दोस्तों? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी एकदम से ठीक चल रही होगी, आप बहुत ही खुश होंगे अपने प्रेगनेंसी में। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिए ताकि आपके सारे जो भी डाउट्स है वो क्लियर हो पाए और कुछ हद तक आपकी भी जो मन में जिज्ञासा रहती है ना जानने की कि आपको क्या होने वाला है, Baby Boy होने वाला है कि बेबी गर्ल होने वाली है, वही जिज्ञासा को आप कुछ हद तक ज़रूर शांत कर पाएंगी अगर ये वीडियो आप पूरा देखेंगी। तो दोस्तों ये वीडियो में हम आगे बात करेंगे मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के बारे में और साथ ही हम बात करेंगे हमारी जो बड़ी बुज़ुर्ग महिलाएं हैं, जो ओल्ड वाइफ्स टेल्स है, वो क्या बोलती है कि वही पुराने ज़माने में जो भी गर्भवती महिलाएं थी ना, उनको देखकर वो कैसे बता देती थी कि उनको एक बेटी होने वाली है कि एक बेटा होने वाला है। दोस्तों तो हम आगे वही सिम्टम्स के बारे में बात करने वाले हैं, वो सिम्टम्स के मेथ और फैक्ट के बारे में भी हम बात करेंगे और इसके बारे में जो साइंस है वो क्या कहता है उसके बारे में भी आगे हम बात करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए और बाजू में बने बेल आइकन को हिट करके ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो है आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे दोस्तों। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं दोस्तों। लेकिन क्या होता है कि मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य या फिर मेरे चैनल का ये उद्देश्य नहीं है कभी भी कि आप लिंग भेदभाव करें या फिर कोई लड़का लड़की में भेदभाव करें। दोस्तों हमारे लिए, अपने माता पिता के लिए लड़का हो चाहे लड़की हो, दोनों एक समान ही हैं, दोनों को ईश्वर की भेंट स्वरूप स्वीकार कर लेना चाहिए, ठीक है। दोनों को समान प्यार अधिकार सब देना चाहिए। तो दोस्तों आप वीडियो को कभी भी गलत तरीके से मत देखिए। वीडियो में जो भी बता रही हूँ मैं अपने खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, क्योंकि मुझे भी एक डेढ़ साल का बेटा हुआ है तो, तो मुझे भी अपनी प्रेगनेंसी में कौन से ऐसे सिम्टम्स दिखे थे कि मुझे Baby Boy हुआ है, तो वो मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी दोस्तों। तो चलो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए फटाफट वीडियो को शुरू कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहला लक्षण ही हम बात करते हैं कि अगर आपके चेहरे की स्किन के ऊपर है, मतलब कि आपकी स्किन अगर प्रेगनेंसी के दौरान जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाती है ना, तो अगर आपकी प्रेगनेंसी के दौरान आपकी स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा डल हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा काली पड़ने लगती है, चेहरे पर खिल निकल आते हैं, सूर्या पड़ जाती है, मतलब आपकी खूबसूरती जो भी थी ना वो बहुत ही कम हो जाती है, चेहरा बिल्कुल डल काला होने लगता है। तो ऐसा माना जाता है ये सिम्टम्स में कि आपको एक Baby Boy होने वाले दोस्तों, है ना। क्योंकि वहाँ अगर आपके सामने आपकी प्रेगनेंसी में आपकी खूबसूरती है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप पहले गोरे तो थे, मतलब खूबसूरत थे, लेकिन और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखने लगते हैं ना, तो माना जाता है कि आपको एक बेबी गर्ल होने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे अपने प्रेगनेंसी के दौरान ये सिम्टम्स है वो बिल्कुल ठीक बैठा था, क्योंकि मेरी त्वचा थोड़ी फेयर है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान ये काली पड़ गई थी। मेरा चेहरा का पूरा मतलब नोज़ का आकार है वो पूरा चेंज हो गया था, चेहरा बिल्कुल भद्दा हो गया था, ऐसा हो गया था, है ना। तो मुझे अपनी मतलब प्रेगनेंसी में ये जो सिम्टम है वो ठीक बैठा था दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम बात करते हैं दूसरे सिम्टम के बारे में दोस्तों। तो दूसरा सिम्टम ये है दोस्तों कि आपके पेट के आकार के ऊपर है कि दोस्तों ऐसा माना गया है, जो हमारी बड़ी बुजुर्ग महिला है ना, वो ऐसा मानती है कि अगर आपका पेट है वो मतलब छठे सातवें महीने में बहुत ही ज़्यादा दिखने लगता है, चौथे पाँचवें महीने तक तो कम दिखता है, लेकिन थर्ड तिमाही में ज़्यादातर आप देखेंगी ना, आप किसी और से भी पूछ सकती हैं और ख़ुद आप भी आईने में खड़ी रहकर देख सकती है कि अगर आपके पेट का जो आकार है ना वो बहुत ही बड़ा है, मटके जैसा है, आगे की तरफ निकला हुआ है, पूरा गोल आकार दिख रहा है मटका जैसा, तो माना जाता है कि आपको एक बेबी गर्ल होने वाली है दोस्तों। और वहाँ सामने अगर आपका जो पेट का आकार है वो बहुत ही बड़ा तो है, लेकिन उसका झुकाव है पूरा नीचे की तरफ है, है ना, अंडाकार है, मतलब ओवल शेप में अगर दिख रहा है ना, तो माना जाता है कि आपको एक Baby Boy होने वाला है दोस्तों। तो क्या होता है दोस्तों कि मुझे भी अपनी प्रेगनेंसी में मेरा पेट, एक्चुअली मेरी बॉडी थोड़ी ज़्यादा है, तो मेरी पेट बहुत ही कम दिख रहा था, मुझे नौवां महीना लग गया था फिर भी किसी को मालूम नहीं पड़ रहा था, ऐसा ही था, है ना। तो क्या होता है कि वो भी नीचे की तरफ झुका हुआ था, छोटा था लेकिन नीचे की तरफ झुका हुआ था। तो ये सिम्टम को भी मैं एक पॉइंट देना ज़रूर समझूंगी सही कि मुझे ये सिम्टम अपनी प्रेगनेंसी में नज़र आए थे और मुझे एक Baby Boy ही हुआ है दोस्तों। अभी हम बात करते हैं दोस्तों तीसरे पॉइंट के बारे में। दोस्तों तीसरा पॉइंट ऐसा है कि अगर आपकी प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा माना जाता है कि प्रेगनेंसी के दौरान आपका अगर कमर में दर्द बहुत ही ज़्यादा रह रहा है, कमर के निचले हिस्से में आपको दर्द रह रहा है ना, तो ये सिम्टम को गर्भ में एक Baby Boy होने से माना जाता है। क्योंकि क्या होता है कि वैसे तो कमर दर्द आपको थर्ड तिमाही में रहता ही है, लेकिन उससे पहले भी आपको हल्का हल्का नरम नरम गर, आ, कमर में दर्द रह रहा है ना, तो माना गया है कि आपको एक Baby Boy होने वाला है दोस्तों। और वहाँ अगर आपके पेट के ऊपरी हिस्सों में आपको दर्द महसूस हो रहा है हल्का हल्का नरम, तो माना गया है कि आपको एक बेबी गर्ल होगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी बात करते हैं लास्ट पॉइंट के बारे में। तो लास्ट पॉइंट ऐसा है दोस्तों कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपकी खाने की पसंद नापसंद में चेंज आ जा आ जाता है बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस की वजह से, है ना, तो ऐसा माना गया कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान अगर बहुत ही चटपटी मसा मसालेदार तीखी चीज़ें अगर खाना बहुत ही अच्छा लग रहा है ना, बाहर के स्ट्रीट फूड ऐसा सब कुछ जंक फूड खाना अगर सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना आपको, तो माना जाता है कि आपको एक Baby Boy होगा दोस्तों। और वहाँ सामने अगर आपकी प्रेगनेंसी में आपको बहुत ही मीठा खाना ज़्यादा पसंद आ रहा है ना, नौवें महीने में ज़्यादातर, तो माना गया है कि आपको एक बेबी गर्ल होगी दोस्तों। तो ये जो सिम्टम है वो मेरी प्रेगनेंसी में हंड्रेड एंड टेन परसेंट ठीक बैठा था। मुझे भी मसालेदार और चटपटा खाना ही आखिरी महीनों में बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा था दोस्तों। तो दोस्तों तो क्या होता है कि ये जो सिम्टम्स हमने आगे बात की है ना, वो सारे सिम्टम्स आप लोगों में भी हंड्रेड एंड टेन परसेंट सभी महिलाओं में ठीक बैठे वैसा कभी भी पॉसिबल नहीं है, है ना। क्योंकि क्या होता है कि सबकी प्रेगनेंसी है, सबकी बॉडी है, सबके बॉडी सिम्टम्स है, हार्मोनल चेंजेस है, वो सब अलग अलग रहते हैं। तो उसी तरह से वो अप डाउन होते हैं और उसी तरह से सबकी बॉडी में अलग अलग चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, है ना। लेकिन हाँ, कभी कभी एक दो है वो ठीक बैठ जाते हैं और आप उसी तरह से अंदाज़ा भी लगा सकती है कि आपको बॉय होगा कि गर्ल होगी दोस्तों। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अपने करीबी दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसा ही कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, अपने बच्चे का ख्याल रखिए। चलिए bye bye, take care, thank you so much guys.